SSTP CLASSES में स्वागत है बच्चों, आप सभी कैसे हैं? अभी आप बारहवीं Itihas chapter 10 उपनिवेशवाद और देहात का प्रश्न उत्तर पढ़ रहे हैं। आज मैंने सातवां प्रश्न लिया है, पहाड़िया लोगों की आजीविका संथालों की आजीविका से किस रूप में भिन्न थी अथवा पहाड़िया तथा संथालों के जीवन में क्या अंतर था। बहुत ही ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए बच्चों उत्तर देखते हैं। उत्तर देखने के पहले आप हमारा चैनल जरूर लाइक सब्सक्राइब कमेंट करें, अच्छा लगे तो दोस्तों के बीच शेयर करना ना भूलें। पहाड़िया लोगों की आजीविका संथालों की आजीविका से निम्न प्रकार से भिन्न थी। पहले जो है एक तरफ लिख देना है पहाड़िया लोगों की आजीविका, दूसरे तरफ लिख देना है संथालों की आजीविका, और इस प्रकार जो है लाइनिंग कर देना है बच्चों बीच में। पहला पॉइंट, पहाड़िया लोगों के पास ऊंचाई पर स्थित सूबे वाले भूभाग थे, जबकि संथाल, संथाल लोगों के पास राजमहल की पहाड़ियों की तलहटी वाले भूभाग थे, अर्थात ये लोग नीचे रहते थे। और दूसरा पॉइंट है बच्चों, मैंने बोला है लाइनिंग आप कर दीजिएगा पूरे में ताकि अंतर आसानी से आप कर सके। वे कुछ समय बाद अस्थायी कृषि क्षेत्र से हटकर झूम कृषि क्षेत्र पर अपनी आजीविका के लिए केंद्रित हो गए, जबकि दूसरा है संथाल लोग आसपास के जंगलों का सफाया करते हुए अस्थायी खेती करने लगे और ये जो है वो अस्थायी करते थे, जमीन जोतते हुए उसमें चावल तथा कपास की खेती करते थे संथाल लोग। तीसरा पॉइंट है, जंगल और चारागाह पहाड़ियों की अर्थव्यवस्था के अटूट हिस्सा थे। पहाड़िया लोग अपने झूम खेती के लिए कुदाल का प्रयोग करते थे, जबकि संथाल लोगों ने निचली पहाड़ियों पर अपना कब्जा जमा लिया। संथाल लोग अस्थायी खेती में हल का प्रयोग करते थे और इनका चिन्ह भी हल ही था। इस प्रकार जो है कुदाल और हल के बीच की लड़ाई थी। अगला पॉइंट है बच्चों, पहाड़िया लोग कंपनी अधिकारियों के प्रति आशंकित रहते थे और उनसे बातचीत करने के लिए आसानी से तैयार नहीं होते थे। कई बार पहाड़ी लोग गांव छोड़कर भाग जाते थे, जबकि संथाल लोगों को कंपनी के अधिकारी ही जंगलों को साफ करने के लिए लाए थे। इसलिए संथाल और अंग्रेजों के बीच बातचीत आसानी से होती थी। एक तरह से संथाल अंग्रेजों के गुलाम थे। अगला पॉइंट है बच्चों, पहाड़ी लोग जंगल के ऊपर से अपनी गुजर बसर करते थे, प्रायः झूम खेती किया करते थे। वे जंगल के छोटे से हिस्से में झाड़ियों को काट कर और घास फूस को जलाकर जमीन साफ कर लेते थे और राख की पोटास से उपजाऊ बनी। दूसरे तरफ है संथालों ने परिश्रम करके आंतरिक भूभागों में गहरी जुताई करने के बाद कृषि योग्य भूमि को शानदार बना दिया। पहाड़िया लोग जब भी निचले इलाकों में घुसने की हिम्मत करते थे तो वे उन्हें भगा देते थे।
जमीन पर अपने रखने के लिए विभिन्न तरह के दालें उगा लेते थे। अगला पॉइंट है बच्चों, ये चूंकि दीर्घ उत्तरीय पॉइंट है इसलिए बहुत सारे पॉइंट होंगे इसमें, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। पहाड़ी लोग अपनी कुदाल से जमीन को थोड़ा खुरच लेते थे, कुछ वर्षों तक साफ जमीन पर खेती करते थे, फिर उसे वर्षों के लिए छोड़कर नए इलाके में चले जाते थे, जिससे जमीन की उर्वरता बनी रहती थी। जबकि संथाल हल से खेती नियमित रूप से करते थे, वे जमीन को खाली नहीं छोड़ते थे। संथालों ने अपने से पहले राजमहल की पहाड़ियों पर बसने वाले पहाड़ी लोगों को चट्टानी और अधिक बंजर भीतरी शुष्क भागों तक सीमित कर दिया था। अगला पॉइंट है बच्चों, पहाड़ी लोग जंगलों से खाने के लिए महुआ के फूल इकट्ठा करते थे, आ, बेचने के लिए रेशम का कोया और राल तथा काठ कोयला बनाने के लिए लकड़ियां इकट्ठा करते थे। जबकि संथालों के पास पहाड़िया लोगों के मुकाबले अधिक भूमि, अधिक उपजाऊ भूमि होती थी, जिसके कारण पहाड़िया लोग खेती के अपने तरीकों को सफलतापूर्वक नहीं चला सके। आठवां पॉइंट है, लास्ट पॉइंट है, पहाड़िया लोग पूरे प्रदेश को अपनी निजी निजी भूमि मानते थे और यह भूमि उनकी पहचान और जीवन का आधार थी। वे बाहरी लोगों के प्रवेश का विरोध करते थे। उनके मुखिया लोग एकता बनाए रखते थे, आपसी लड़ाई झगड़े निपटा देते थे। जिस भूमि पर संथालों ने अधिकार कर लिया वे अस्थायी खेती करने लगे। अपनी स्वायत्तता स्वयं स्थापित करने वाली आदिवासियों के रोल के रूप में ये उभरते चले गए और संथालों ने 1855 में विद्रोह भी किए। इस प्रकार ये कैसा लगा वीडियो कमेंट में हमें जरूर बतावें बच्चों। बहुत बहुत धन्यवाद।